Hello students, how are you? Hope you are doing well, studying well. उम्मीद करता हूँ आपने Depreciation के चैप्टर को पूरा अच्छे से पढ़ लिया होगा, समझ लिया होगा। हमने अपने पिछले वीडियोस में Depreciation को बहुत अच्छे से समझा है, बहुत डिटेल में हमने समझा है। हमने Depreciation का थ्योरेटिकल एस्पेक्ट को भी समझा है, हमने Depreciation के मेथड्स, स्ट्रेट लाइन मेथड और रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड्स को बहुत अच्छे से समझा है और इसके ऊपर इलस्ट्रेशंस भी बहुत सारी करी हैं। आज का ये वीडियो स्टूडेंट्स एक special edition है। इसमें हम एक स्टूडेंट के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। इसमें जो स्टूडेंट ने एक बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि how to select a appropriate method of depreciation, means how a company decides which method of depreciation is best for that company. Means कि कंपनी कैसे डिसाइड करे कि कौन सा मेथड उस कंपनी के लिए सबसे बेस्ट है। इस मुझे लगा ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और आप सबके साथ भी शेयर करना चाहिए। आपको भी मालूम होना चाहिए कि किन फैक्टर्स के ऊपर ये कंपनी डिसाइड करती है कि which method is best suited for that company. इसको समझने से पहले हम सबसे पहले जो हमारे पास अवेलेबल मेथड्स ऑफ Depreciation हैं उसको हम समझेंगे, उनमें थोड़ा कंपेयर करेंगे, फिर हम इस क्वेश्चन को आगे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम समझते हैं available methods of depreciation. Methods of depreciation. Students, आप जानते हैं हमने जो स्ट्रेट लाइन मेथड और डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड किया है, that is on the basis of, किसके ऊपर बेस होता है? ईयर्स। एक मेथड होता है on the basis of units and one is on the basis of hours. Depreciation expense can be calculated on the basis of years, units and hours. तो इसका मतलब हमारे पास थ्री टाइप्स हो गए। On the basis of years में हमने पढ़ा है straight line method, diminishing balance method और एक होता है जो आपको अभी नहीं पढ़ाया हमने, सम ऑफ डिजिट मेथड। इसको हम थोड़ा सा समझेंगे। तो ये तीन मेथड्स हैं जो ईयर के ऊपर बेस होते हैं। On the basis of units है production unit method, production unit method.
P U M भी आप इसे बोल सकते हो शॉर्ट में। और on the basis of hours है मशीन ओवर रेट। देखिए इतने सारे मेथड्स हैं Depreciation एक्सपेंस को चार्ज करने के लिए। अब इन सब मेथड्स में से सेलेक्ट करना है the most appropriate method for our company. हमने स्ट्रेट लाइन मेथड और डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड इसको बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है, इसको भी हम समझेंगे, इनको थोड़ा सा समझ लेंगे। हमारा मेन फोकस रहेगा on the basis of years के ऊपर। एक एग्जांपल के थ्रू स्टूडेंट्स हम समझेंगे इन तीनों मेथड्स में जो अमाउंट ऑफ Depreciation एक्सपेंस है वो किस तरह से फ्लक्चुएट हो रहा है। मैं इसको भी एक चार्ट के थ्रू आपको बताता हूँ, फिर हम आगे डिस्कस करते हैं। सपोज कॉस्ट ऑफ मशीन हमारे पास है, cost of machine is one lakh rupees, rate of depreciation twenty percent and useful life is five year. अब इन तीनों मेथड्स को लेंगे हम, straight line method, diminishing balance method और सम ऑफ डिजिट मेथड, क्योंकि ईयर बेस के ऊपर Depreciation इन्हीं तीनों मेथड्स में कैलकुलेट होता है, इन दोनों मेथड्स में नहीं होता। और ये है years one two three four five. Straight line methods में ट्वेंटी परसेंट Depreciation है वन लाख रुपीज़ के ऊपर, it means twenty thousand each year. Amount of depreciation will be twenty thousand each year. ये तो आपको मालूम है अच्छे से। डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड में अब देखिए किस तरह से Depreciation का अमाउंट आता है। ट्वेंटी थाउजेंड पहले ईयर में, सेकेंड ईयर में सिक्सटीन थाउजेंड, थर्ड ईयर में twelve thousand eight hundred, fourth year में ten thousand two hundred and forty rupees and fifth year में एट वन नाइन्टी टू। ये है Depreciation का अमाउंट। अब हम बात करते हैं सम ऑफ डिजिट मेथड। आप में से बहुत से स्टूडेंट्स ने इस मेथड को नहीं समझा होगा, इसको मैं थोड़ा सा ब्रीफ में बता देता हूँ बस। सम ऑफ डिजिट्स मतलब ये डिजिट्स का सम ले रहा है, लेकिन किन डिजिट्स का ले रहा है, ये ईयर्स का सम लेता है। इसका कौन सा ईयर्स है, यूजफुल लाइफ। यूजफुल लाइफ है हमारी फाइव फाइव ईयर्स।
फाइव ईयर्स का सम ऑफ डिजिट्स हो गया five plus four plus three plus two plus one, that is fifteen. ये हो गया sum of digit, sum of year digits. अब इसमें Depreciation किस तरह से कैलकुलेट होगा? फर्स्ट ईयर में जो हमारी यूज़फुल लाइफ है वो है फाइव ईयर। फर्स्ट ईयर में हमारी यूज़फुल लाइफ फाइव ईयर है और सम ऑफ डिजिट्स है हमारे फिफ्टीन इंटू में hundred, it comes thirty three percent. Second year में हमारी यूज़फुल लाइफ कितनी रह जाती है? Four year, then fifteen into में हंड्रेड, सिंपल है कुछ भी नहीं है वैसे इसमें, twenty seven percent. Third year में यूज़फुल लाइफ रह गई थ्री इयर्स, फिफ्टीन इंटू में hundred is equal to twenty percent, thirteen percent. और लास्ट ईयर में जब यूज़फुल लाइफ सिर्फ से एक साल रह जाती है तो वन बाई फिफ्टीन इंटू में hundred is equal to seven percent. ठीक है, समझ में आ गया आपको इसना? इसका फार्मूला मैं लिख देता हूँ, remaining useful life remaining useful life divided by sum of years digits into में हंड्रेड। अब इसके बेस पे हमारे पास जो कॉस्ट है मशीन की वो वन लाख रुपीज़ है, डेप्रिशिएबल कॉस्ट है हमारी वन लाख रुपीज़। इसके बेस पे हम कैलकुलेट करते हैं, थर्टी थ्री का मतलब हो गया, थर्टी थ्री परसेंट का मतलब हो गया thirty three thousand rupees, twenty seven का मतलब हो गया twenty seven thousand rupees, twenty percent means twenty thousand, thirteen thousand and seven thousand. तो देखा स्टूडेंट्स आपने तीनों मेथड्स में स्ट्रेट लाइन, डिमिनिशिंग बैलेंस और सम ऑफ डिजिट मेथड्स में अमाउंट ऑफ Depreciation एक्सपेंस किस तरह से शो हो रहा है। आप देखेंगे स्ट्रेट लाइन मेथड्स में एज you know हमारा जो अमाउंट ऑफ Depreciation है that remains same throughout its useful working life. Diminishing balance methods में अमाउंट ऑफ Depreciation ये रिड्यूस हो रहा है सब्सिक्वेंट ईयर्स में। और सम ऑफ डिजिट मेथड्स में आप देखोगे इनिशियल ईयर्स में बहुत ज़्यादा अमाउंट है और जो हमारे रिमेनिंग ईयर्स हैं, लेटर ईयर्स हैं, उनमें अमाउंट बहुत कम हो गया है। अब इस चार्ट के बेसिस पर हम समझेंगे how to select the appropriate method of depreciation. Best method कौन सा चूज़ करें अपनी कंपनी के लिए, किन फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करेगा, अब हम इसको डिस्कस करते हैं। मैं इसको अभी रब कर देता हूँ।
Selection of appropriate method depends upon चार इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जिनके ऊपर डिपेंड करता है कि हम कौन सा मेथड ऑफ Depreciation को सेलेक्ट करें। सबसे पहला बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है type of assets. Second is nature of use of such assets. Third is circumstances prevailing in the business. और एक और है लीगल प्रोविजंस। हम इन चारों को डिस्कस करेंगे। अगर कंपनी की एसेट्स कुछ इस टाइप की है जिसको कि company throughout its useful life equally use कर सके, then the company must go for straight line method. ये क्योंकि इस मेथड में Depreciation अमाउंट इक्वल है हमारा, एवरी ईयर हमारे पी एंड एल पे इक्वल अमाउंट ही आएगा। And in case the company use its assets more in the early years and less in the later years, means अगर कंपनी एसेट्स को शुरू के सालों में ज़्यादा यूज़ कर रही है और बाद के सालों में कम यूज़ कर रही है, then you must go for diminishing balance method. इस मेथड में आप देखेंगे Depreciation इनिशियल स्टेजेस पे, इनिशियल ईयर्स में ज़्यादा है और लेटर ईयर्स में कम है। पी एंड एल अकाउंट पे लेटर ईयर्स में कम जोर पड़ता है इसमें, जबकि आप देखेंगे स्ट्रेट लाइन मेथड में up to the last year of useful life equal amount he P and L account में जाता है। यहाँ पे पी एंड एल अकाउंट में लेटर ईयर्स पे कम इफेक्ट आता है। Most of the government companies and public limited companies follow straight line methods. Building and office furnitures को डेप्रिशिएट करने का ये बेस्ट मेथड है। सम ऑफ डिजिट मेथड में आप देखिए sixty percent of the assets value, sixty percent assets value दो साल में ही रिकवर हो रही है और forty percent cost is recovered in the last three years.
मेनली जो ट्रक कंपनीज हैं, ट्रांसपोर्ट कंपनीज हैं, कार हैं, बसेस हैं, वो सम ऑफ डिजिट मेथड्स को यूज़ करती हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि हमारा ट्रक्स जो है हैवीली यूज़ होगा, कार हैवीली यूज़ होगी इनिशियल ईयर्स में। तो देखिए पहले साल में ही thirty three thousand rupees recover हो रहे हैं, सेकेंड ईयर्स में ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रिकवर हो रहे हैं। तो डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड में अगर कोई कोई टेक्निकल प्रोडक्ट ऐसा है जो आपको मालूम है कि लेटर स्टेज पे ये एब्सोल्यूट होने वाला है या इसकी यूटिलिटी कम होने वाली है, तब डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड को यूज़ किया जाएगा। मोस्टली जो ट्रांसपोर्ट कंपनीज हैं वो सम ऑफ डिजिट मेथड्स को प्रेफर करेंगे। यहाँ पे आप एक चीज़ और देखेंगे, स्ट्रेट लाइन मेथड्स में the entire cost of the asset is recovered in five year. Sum of digit method में भी एक लाख रुपया हमारी कॉस्ट जो है एसेट की वो रिकवर हो रही है, लेकिन डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड में कभी भी ये रिकवर नहीं होती, ये कभी भी ज़ीरो नहीं आएगा। ये पाँच साल में कितनी रिकवर हो रही है? Sixty seven thousand two thirty two. अब और आगे चलते हैं स्टूडेंट्स। इनकेस अगर आपकी कंपनी की एसेट्स कुछ इस तरह की है जिसकी जो आउटपुट है that can be measured in terms of units, then you may go for the production unit method, जो हमने डिस्कस अभी पहले लिखा था, प्रोडक्शन यूनिट मेथड। अगर एसेट्स की आउटपुट को हम यूनिट्स में मेज़र कर सकते हैं, इसका सबसे बढ़िया एग्जांपल्स है प्रिंटर और फोटोकॉपियर मशीन्स, जिनके ये बिजनेस हैं वो प्रोडक्शन यूनिट मेथड को कंपनीज फॉलो करेंगी। इस under this method of production unit method, more depreciation is charged to the period of heavy use of machines and less depreciation to the period of lighter use of machines. Means जिस पीरियड में मशीन का यूज़ ज़्यादा हो रहा है उस पीरियड में Depreciation अमाउंट ज़्यादा होगा, और जिस पीरियड में मशीन का यूज़ कम हो रहा है उस पीरियड में Depreciation का अमाउंट कम होगा। इसके अलावा हमने एक और मेथड बताया था आपको, machine hour rate. Machine hour rate, in case machine is used on hourly basis then depreciation is charged according to this method. ये मेथड्स अभी दोनों मेथड्स आपके सिलेबस में नहीं है, इसलिए हमने इसको ज़्यादा डिस्कस नहीं किया था। तो ये था students type of assets and nature of use of such assets. इसके बाद एक और फैक्टर है circumstances prevailing in the business. इसका मतलब है बिजनेस के अंदर अंदरूनी हालात क्या है, बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन कैसी है। अगर फाइनेंशियल पोजीशन अच्छी है then company must go for straight line method. अगर फाइनेंशियल पोजीशन थोड़ी ठीक नहीं है, थोड़ी वीक है या वीक होने वाली है, then company must adopt diminishing balance method, क्योंकि इसमें लेटर ईयर्स पे आपका पी एंड एल अकाउंट पे जोर कम पड़ता है।
Straight line methods में throughout the working life of the assets P and L account में इक्वल जोर पड़ता है, आपका अमाउंट ऑफ Depreciation इक्वल रहेगा। यहाँ आप देख रहे हो कम होता चला जाएगा। इसके अलावा कंपनी ने देखना है कोई कंपनी में एच आर इश्यूज तो नहीं है, कोई इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्स तो नहीं है या होने वाले हैं, इन सब के ऊपर भी डिपेंड करता है आप कौन सा Depreciation मेथड्स को यूज़ करते हैं। एक और फैक्टर है और बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है legal provisions. In India depreciation is charged as per the Companies Act two thousand thirteen. Companies Act two thousand thirteen. इससे पहले कंपनीज एक्ट था नाइनटीन फिफ्टी सिक्स, उसके बाद ये अमेंडेड कंपनीज एक्ट है two thousand thirteen. As per the provisions of the Companies Act two thousand thirteen, in India depreciation can be charged as per the generally accepted accounting principle, that is A S six. Depreciation के ऊपर एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है जिसको हम ए एस सिक्स बोलते हैं। This is called generally accepted accounting principle as per the provisions of Companies Act two thousand thirteen. इस इस एक्ट के अंदर इंडियन कंपनीज, गवर्नमेंट कंपनीज और public limited companies have only two options, that is straight line method and diminishing balance method. They can charge depreciation as per these two methods only. Public limited companies और गवर्नमेंट कंपनीज के पास सिर्फ से दो ऑप्शंस हैं अपनी कंपनी में Depreciation मेथड्स को सेलेक्ट करने के, स्ट्रेट लाइन मेथड और diminishing balance method as per the accounting standard six, and this is acceptable in income tax as per Companies Act in two thousand thirteen. इससे एक बात क्लियर हो गई है स्टूडेंट्स, जो गवर्नमेंट कंपनीज हैं और पब्लिक लिमिटेड कंपनीज हैं, they have no options, उनको इन दोनों मेथड्स में से ही एक को सेलेक्ट करना पड़ेगा। इसके अलावा जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज हैं या स्मॉल बिजनेसेस हैं, उनके पास और भी ऑप्शंस हैं Depreciation को चार्ज करने के लिए। वो as per their type of assets या nature of use of such assets, इनके बेसिस पे अपने Depreciation के मेथड्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। I hope students अब आपको समझ में आ गया होगा how to select the appropriate method of depreciation, कौन सी कंपनी किस मेथड को एक्सेप्ट करेगी कि और क्यों करेगी, क्या फैक्टर्स डिपेंड करेंगे, आपको समझ में आ गया होगा। इस वीडियो में सिर्फ से इतना ही है। अब हमारा Depreciation का चैप्टर ख़त्म होता है। अब हम नए वीडियो में नया चैप्टर लेके आएंगे। तब तक के लिए thank you very much.